अस्सलामुअलैकुम। हम बनाने वाले हैं आज पीता ब्रेड Shawarma sandwich. तो पीता ब्रेड Shawarma sandwich बनाने के लिए सबसे पहले हम होममेड पीता ब्रेड बनाकर रेडी करेंगे। ये मैंने एक कप मैदा लिया है, इसमें पाव चम्मच नमक और एक चम्मच शक्कर डाल देंगे। यह वन टीस्पून मैंने एक्टिव ईस्ट ली है, इसको मैंने पानी में भिगो कर रखा था दो तीन मिनट के लिए। इसको हम डाल देंगे इसमें। और ईस्ट को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है डो में, आटे में मिक्स कर लेंगे और पानी का यूज़ करते हुए सॉफ्ट डो बनाकर रेडी करना है। सॉफ्ट डो गूंदने से पिता ब्रेड भी हमारे अच्छे और सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए डो हमारा गूंद कर रेडी है। ऑयल लगा देंगे इस पर और इसको कवर कर देंगे लीड से और गर्म जगह पर रख देंगे एक से दो घंटे के लिए राइज़ होने के लिए। तो ये देखिए एक घंटे बाद डो हमारा अच्छी तरह से राइज़ हो चुका है। मैदा डस्ट करेंगे और डो के हम दो पार्ट कर लेंगे। इतने आटे में हम दो पीता ब्रेड बनाकर रेडी कर लेंगे। तो पिज़्ज़ा कटर से कट कर लेंगे और दो हिस्से कर लेंगे इसके। ये देखिए डो हमारा आटा कितना सॉफ्ट हमने गूंदा है, बिल्कुल मुलायम और सॉफ्ट गूंदना है आपको। तो मैदे में डस्ट कर लिया है, इसको रोल कर लेंगे हम और थोड़ा मोटा ही बेलेंगे। तो ये देखिए इतना मोटा मैंने रखा है, इसको साइड में कर देंगे और दूसरा वाला भी इसी तरह बेल लेंगे। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो दूसरा वाला भी हमने बेल लिया, इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। लो फ्लेम पर मैंने पैन को गरम कर लिया है पाँच मिनट के लिए। फ्लेम आपकी बिल्कुल दम वाली होनी चाहिए, लो होनी चाहिए। इसमें हम पीता ब्रेड को रख देंगे और दो मिनट के लिए कवर कर लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा ब्राउन वगैरह कलर नहीं लाना है। ये देखिए हल्के हल्के बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। बस हल्का सा सेक लेंगे। अब दूसरी साइड पर भी कवर करके दो मिनट के लिए पका लिया है। ये देखिए हमारे पीता ब्रेड बनकर रेडी है। दूसरा वाला भी इसी तरह से पका लेंगे हम।
आप चाहे तो स्पून से इसको इस तरह से सेक भी सकते हैं किनारियों को। दूसरी साइड भी पका लेंगे दो मिनट के लिए। तो ये देखिए हमारे दोनों पिता ब्रेड बन के बिल्कुल रेडी है। कितना सॉफ्ट बना है, देख सकते हैं आप। तो होममेड हमने इसको बनाया है। अगर आप नहीं बनाना चाहते हैं होममेड तो आप बाहर से रेडीमेड भी ले सकते हैं, इजीली मिल जाएगा आपको। और वन टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है। हम चिकन की फीलिंग को बना लेते हैं। ये 250 ग्राम पाव किलो चिकन ली है मैंने, इसको छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे हम इसमें और अदरक लहसुन के साथ चिकन को भून लेना है गोल्डन कलर आने तक। तो ये देखिए चिकन का कलर चेंज हो चुका है, हमने अच्छी तरह से भुना है चिकन को। अब इसमें मसाले डालेंगे, half teaspoon salt, half teaspoon मिर्ची पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून धनिया, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर और वन टीस्पून भरकर हम इसमें डालेंगे तंदूरी मसाला। तंदूरी मसाला डालने से बिल्कुल जो बाहर Shawarma मिलता है उसका फ्लेवर आएगा इसमें और तंदूरी मसाला डालने से कलर भी अच्छा आएगा। और हमने वन टेबल स्पून इसमें दही डाला है। दही थोड़ी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और नमक भी थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि तंदूरी मसाले में भी नमक है। तो ये देखिए तंदूरी मसाला डालने से कलर कितना अच्छा आया है हमारी चिकन का। तो हमने मसालों में भुनने के बाद एक छोटी प्याज को बारीक चॉप कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। प्याज आपको पहले नहीं डालना है, बाद में ही डालना है। तो इसको हम थोड़ा भून लेंगे प्याज को चिकन के साथ में। तो प्याज को मैंने भूना है। अब लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए कवर करके बस चिकन को पकाएंगे। छोटे-छोटे पीस है और बोनलेस है, जल्दी ही पक जाएगी। तो ये देखिए दो मिनट के बाद मैंने कवर लीड को हटा दिया है और फुल फ्लेम पर इसको भून लेंगे। तो ये चिकन की फिलिंग हमारी बनकर रेडी है। इसको पूरी तरह से ठंडा कर लेते हैं। तो ये हमने पीता ब्रेड जो हमने बनाकर रखे थे, ये देखिए हम इसको फोल्ड भी कर रहे हैं तो कितने अच्छे से फोल्ड हो रहे हैं और ये अंदर तक पक चुके हैं अच्छी तरह से, बिल्कुल कच्चे वगैरह कुछ नहीं है।
तो हम इसको अवन में बेक करने वाले हैं। तो सबसे पहले बेकिंग ट्रे ले लेंगे, उस पर पीता ब्रेड को रख देंगे और ये हाफ़ टी स्पून मैंने पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया है, इसको स्प्रेड कर देंगे। ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा ही लेना है क्योंकि ये खट्टा और मीठा होता है सॉस, इसलिए हल्का सा स्प्रेड करेंगे। आप चाहें तो चिली गार्लिक सॉस ले लें, टोमेटो सॉस ले लें या चिली सॉस ले लें, जो आपके पास अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं। तो चिकन की फीलिंग को अब हम इसमें डाल देंगे। चिकन की फिलिंग डालने के बाद अच्छी तरह से उसको स्प्रेड कर लिया है। अब मोज़रेला चीज़ डाल देंगे इस पर। आप चाहें तो मोज़रेला और शेडर दोनों चीज़ें मिलाकर भी इसमें डाल सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है। आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। ये मायो सॉस लिया है, इसकी रेसिपी मैंने लोडेड राइस की वीडियो में डाली है। मैंने आपको पहले भी बताया है, ये सॉस बहुत ही अच्छा लगता है। आप कोई भी Sandwiches में, शोरमे में इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास टिक्का माइनीज़ है तो वो भी डाल सकते हैं, बट टिक्का माइनीज़ से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर इसका है। और ऑरिगेनो स्प्रिंकल करेंगे, चिली फ्लेक स्प्रिंकल करेंगे और इसको पिता ब्रेड से कवर कर देंगे। और पिता ब्रेड के ऊपर भी हम मोज़रेला चीज़ रख देंगे। अगर आपके पास स्लाइसेस है तो आप वो भी रख सकते हैं। चीज़ हमें ऊपर ज़्यादा डालना है इसके ऊपर। चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर देंगे इस पर। और जो मायो सॉस है हमारा वो हम इस पर डाल देंगे। जितना आपको पसंद है, कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो इसको हम अवन में बेक कर लेते हैं 180 टेम्परेचर पे 10 मिनट के लिए। चीज़ भी मेल्ट हो जाना चाहिए और कलर भी आ जाना चाहिए। तो ये देखिए 10 मिनट बाद कितना ब्यूटीफुल लग रहा है दिखने में और खाने में बहुत ही टेस्टी है। बिल्कुल बाहर जैसा टेस्ट है इसका, जो हम मार्केट से लाते हैं बिल्कुल वैसा ही टेस्ट है और बहुत ही मज़े का बना था ये खाने में। तो पी पिज़्ज़ा कटर से हम इसको कट कर लेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट बना है ये। और चीज़ को सिर्फ मेल्ट ही नहीं करना है, उसको इस तरीके का ब्राउन कलर आने तक पका लेना है। इससे टेस्ट इसका ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसको मैंने कट कर लिया है। लुक वाइज कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना, और खाने में भी बहुत टेस्टी है। ये देखिए मैं आपको एक पीस उठाकर दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है। हमने होममेड पिता ब्रेड से इसको बनाकर रेडी किया है। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करना ना भूलें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।